गुड मॉर्निंग एवरीवन, कैसे हैं आप सब। चलिए करते हैं रीडिंग को स्टार्ट। देखते हैं कि आज के लिए आप सबके लिए क्या है एंजल गाइडेंस, क्या एंजल्स आपको कहना चाहती हैं, क्या कुछ बताना चाहती हैं, आज की हम अपनी इस रीडिंग में देखने वाले हैं। चलिए करते हैं रीडिंग को स्टार्ट। ओके, प्लीज़ मुझे गाइड करें एंजल्स, यूनिवर्स एंसेस्टर्स, प्लीज़ मुझे गाइड करें। देखते हैं कार्ड्स की एनर्जी क्या बता रही है। Okay okay, bottom of the deck देख लेते हैं। बॉटम ऑफ द डेक है यहाँ पे मेरे पास टेन ऑफ गैब्रियल। मुझे लगता है कि आप लोग बहुत ज़्यादा लोड लेकर के चल रहे हो, यानी कि बहुत ज़्यादा बर्डन लेकर के चल रहे हो, बहुत परेशान हो, ठीक है। आपकी एनर्जी के अनुसार से मुझे आप लोग बहुत ज़्यादा मेंटली प्रेशर में दिख रहे हो। ऐसा दिख रहा है या तो आपके पास काम बहुत ज़्यादा है, आप अपनी लाइफ में इतना ज़्यादा इन्वॉल्व हो चुके हो, इतनी ज़्यादा बिजी हो चुके हो कि आपको टाइम नहीं मिल रहा है कुछ चीज़ें करने का, है ना, कुछ चीज़ें करने का, कुछ फोकस करने का, कुछ भी आपके पास टाइम ही नहीं है कि आप अपनी लाइफ पे फोकस कर पाओ, आप अपनी एनर्जी पे फोकस कर पाओ। क्योंकि यहाँ की एनर्जी बता रही है कि ये पर्सन कहीं ना कहीं बहुत ज़्यादा स्ट्रेस लेते हुए, मतलब कि आप अपनी लाइफ में स्ट्रेस लेते हुए दिख रहे हो, ठीक है। क्योंकि ये जो आप लोग रीडिंग देख रहे हो ना, जिनके बारे में सोच करके देख रहे हो या फिर जिसके लिए देख रहे हो, अपने लिए देख रहे हो, तो यहाँ पे दिख रहा है कि बहुत परेशानी चल रही है, बहुत ज़्यादा परेशानी। चलिए डिवाइन गाइडेंस देख लो, यहाँ पे आपको डिवाइन गाइडेंस की ज़रूरत है। फोर ऑफ माइकल का card, okay, the high priestess, the magician, okay wait, and है मेरे पास यहाँ पे थ्री ऑफ गैब्रियल। ओके, तो यहाँ की एनर्जी के अनुसार से क्लियर कार्ड्स बता रहे हैं कि आप बहुत ज़्यादा सोच रहे हो, कुछ मन में है आपके, कुछ डाउट है ऐसा जो कि आपको क्लियर नहीं हो पा रहा है, उस तरीके से आप आगे बढ़ के नहीं आ पा रहे हो जिस तरीके से आप अपना दे सकते थे या फिर आप आगे आ सकते थे, ठीक है। लेकिन यहाँ पे क्या हो रही है कि प्रॉब्लम चल रही है, तो आपको यहाँ पे कार्ड्स बता रहे हैं कि आपको इतना ज़्यादा नहीं सोचना चाहिए, आप अपने मन को शांत रखो, क्योंकि मुझे लगता है कि आप सो भी नहीं पा रहे हो अच्छे तरीके से, तो आपका मन शांत नहीं है, बहुत ज़्यादा अशांत हो रखा है, मन में बहुत सारी बातें चल रही हैं, बहुत सारी चीज़ें चल रही हैं, तो कहीं ना कहीं जो है ना आपका फोकस नहीं बन पा रहा है अपने काम पे, अपने जो है रिलेशनशिप पे, कहीं पे भी जो है ना आपका जो है फोकस नहीं बन पा रहा है। तो वो चीज़ें जो है ना आपको करनी होंगी, यानी कि फोकस रखना होगा, यानी कि आपको क्या करना होगा, मेडिटेशन, ठीक है, थोड़ा सा आप आराम करो। कुछ चीज़ें ऐसी होती हैं कि जो लाइफ में स्ट्रगल कर रही होती हैं, मतलब कि लाइफ में सिर्फ जो है ना हमें परेशान करने के लिए आते हैं, तो ये समय आपका वही है कि आपको परेशानी झेलनी पड़ रही है, लेकिन लेकिन यहाँ पे परेशानी झेल रहे हो तो इस यहाँ पे जो है ना, यहाँ पे कुछ पॉजिटिव एनर्जी भी छुपी हुई है आपके लिए। तो यहाँ पे मैं कहूँगी कि आपको थोड़ा सा स्ट्रेस कम लेना चाहिए, थोड़ा सा आराम करना चाहिए, ठीक है। ज़्यादा मन परेशान हो रहा है तो किसी ना किसी की गाइडेंस लो। देखो डिवाइन गाइडेंस आई है यहाँ पे, आपको गाइडेंस लेने की ज़रूरत है, किसी Tarot कार्ड रीडर से गाइडेंस लो, ठीक है। मैं कहूँगी कि मेरे से गाइडेंस लो। <laughs> तो यहाँ की एनर्जी बता रही है कि किसी स्पिरिचुअल पर्सन से जो है ना आपको गाइडेंस लेने की ज़रूरत है। और यहाँ की एनर्जी बता रही है कि देखो आपके कोई टीचर हो सकते हैं या कोई फ्रेंड हो सकता है जो कि आपका हेल्प कर सकता है, या फिर कोई ऐसा पर्सन हो सकता है जो कि डिवाइन एंजल्स है ना, उनसे जो है ना उनका कनेक्शन हो। तो कहीं ना कहीं जो स्पिरिचुअलिटी की तरफ जो पर्सन होता है ना, उस वो आपकी हेल्प कर सकता है। ये जो प्रॉब्लम है आपकी लाइफ में जो चल रहा है, जो भी प्रॉब्लम है, लव लाइफ, हेल्थ है ना, कैरियर, किसी से किसी से भी जो है ना प्रॉब्लम चल रही है तो आपकी हेल्प वो पर्सन कर सकता है और हेल्प लेनी चाहिए आपको। यहाँ पे दिख रहा है कि कहीं ना कहीं जो है ना आप बहुत टाइम से स्ट्रगल कर रहे हो और मुझे लगता है कि देखो कुछ ऐसी सिचुएशंस हैं जिसके ऊपर आपको फोकस करना होगा। आपके लिए सबसे ज़्यादा मेडिटेशन की गाइडेंस आई है, तो मेडिटेशन आपको करना होगा ताकि आपका मन शांत हो, ठीक है। और आपको जो जो ना आपको एंजल्स यूनिवर्स गाइडेंस देना चाह रही है वो उसको आप अच्छे तरीके से ऑब्जर्व करो, उसको अच्छे तरीके से ले पाओ, उसके लिए आपको जो है मेडिटेशन करना होगा, ठीक है। यहाँ पे दिख रहा है कि आपको जो है ना यहाँ पे जो मैनिफेस्ट करना चाह रहे हो या जो अपनी ज़िंदगी में चाह रहे हो करना है ना, वो आप कर सकते हो। आपको मैनिफेस्टेशन करनी चाहिए, आप मैनिफेस्ट कर रहे हो ऑलरेडी, है ना। तो वो सारी मैनिफेस्टेशन आपकी कब सक्सेसफुल होगी? जब आपका मन शांत रहेगा, जब आप पॉजिटिव रहोगे अंदर से, तब। यानी कि अगर आप निगेटिव होकर के सोचते हो या निगेटिविटी किसी को जो है आप अपने बारे में निगेटिव नहीं सोचते हो लेकिन दूसरे के बारे में निगेटिव सोचते हो, दूसरे की हेल्प नहीं करते हो, है ना, तो वो उसके वजह से भी आपकी मैनिफेस्टेशन काम नहीं करेगी, ठीक है। अगर आप किसी को कड़वे वचन बोलते हो तो आपके ये मैनिफेस्टेशन काम नहीं करेगी। तो यहाँ पे कहा जा रहा है कि दिल से मैनिफेस्टेशन करो, आपकी मैनिफेस्टेशन ज़रूर कबूल होगी, ठीक है। थोड़ा सा टाइम लग सकता है, प्लानिंग करो, ठीक है, प्लानिंग करने की ज़रूरत है। और अब जो है टाइम आ रहा है आपकी ज़िंदगी में नेक्स्ट स्टेप लेने का, ठीक है। तो आप नेक्स्ट स्टेप लेने के लिए तैयार रहो, प्लान बनाओ, ठीक। यहाँ पे कार्ड बता रहे हैं कि जो आपकी एक्सपेक्टेशंस हैं वो आपको मिलेंगी, ठीक। तो यहाँ पे वही है कि समय का इंतज़ार करो, राइट टाइम का इंतज़ार करो आप। कार्ड्स की एनर्जी के अनुसार से मुझे यही दिख रहा है आपकी एनर्जी के अनुसार। सो ये है आज की रीडिंग, आपकी रीडिंग। तो मिलते हैं फिर अगली रीडिंग में। <laughs> तब तक चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, वीडियो को लाइक कीजिए। Bye bye.